शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शिरो जिमारू झालें आएकन के लिए सब्सक्राइब ऊ'' झाल झाल हुआ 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 है हुआ हुआ है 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 हुआ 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 हं हुआ हं जल्दी से नश्ता लगा हो ना ète भी घोड़े पर शवार होकर दुलन त ले आइज घर के लिए ओ मा, फिर वाई दोलन वाली बात, जल्दी करो न मा, बहुत भूक लगी है मा, जल्दी एक टोस दो न अहां, हर बात में जल्दी रहती है तुझे, शादी करने की जल्दी नहीं है मा, फ़ड़ा दूदो न प्लीज मैं क्या कह रही हूँ, सुन रहा है तुझ या नहीं, हां, यह ले थैंक्यू मा, थैंक्यू, अरे, मैं तेरी शादी की बात कर रही हूँ, तुझ हमेशा इस बात को तालता क्यों रहता है, हां किसी बच्चे की आवाज है कितना प्यारा बच्चा है इस बच्चा किसका है, कौन आया था यहां यहां कोई निया है तो शाब, तुमने यहां किसी को आते जाते नहीं देखा नहीं शाब, हमने यहां किसी को आते जाते नहीं देखा मा गोर्खा बोलता है, उसने यहां किसी को आते जाते देखा नहीं किसी का इस तरह बच्चे को यहां चाला की से छोड़ जाने का मतलब ब्लैक्मेली? क्या बोल रहा है थी? हाँ मा, जमाना बड़ा खराब है हो सकता है कोई हमें ब्लैक्मेल करना चाहता हूँ हमें कोई क्यों ब्लैक्मेल करेगा? पैसे के लिए मा, किट्नैपिंग का इज़ाम लगा करेगा किट्नैपिंग? हाँ मा, जुना का सबूद जो आपके गोद में है कोई भी पुलिस में कंप्लेंड करके हमें किट्नैप करने के जुर्में फ़सा सकता है किसकी हिमत है हमारी तरफ आख उठा कर देखने की? मा, मेरा कहा मानो, हम इसे पुलिस के हवाले कर देते हैं पुलिस के सिने में मा का दिल नहीं होता, बेटी इतनी से नननी सी जान को मैं नहीं पुलिस के हवाले करूँगी तो फिर मा, आम इसे किसी अनात आश्रम में छोड़ देते हैं तो आफिश अलाजा, इसके साथ क्या करना है, मुझ पे छोड़ दे जा अरे देखो तो, कौन आया है, देख, देख, मुनने कौन आया है अरे वा, इतने धेर सारे खिलोने, लगता है, मा का मन जीत लिया है इसने फिर, मेरा मन तो इसके पहली जलक नहीं जीत लिया है, तू भी इसे प्यार से दे, तेरा मन भी जीत लेगा कि चांटी, चाए का पानी रख, तू इसे पकड, मैं तेरे लिए चाए लाती हूं, ले पकड़ कमाल है तुन्हे मा को पटा लिया है अब मुझे भी शमाल देके पटा रहा है चल ठीक है हम भी तुझसे दोस्ती कर लेते हैं ओके ओके अलाला खुझसा एंधाए कर दो वो कर दो झाल झाल राज क्या है माँ राज बेटा मुनने का दूद्पिने का वक्त हो गया है उसे यहां लेकर आओ आया माँ मुनना बिते भगवन को जय जय करो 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 जय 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 गुद मॉनिंग मैड़ गुद मॉनिंग आप लोग हम लोग इस बच्चे को लेने आये हैं इस बच्चे को? क्यो? आपकी गुद में हमारे क्लाइंट का खोया हुआ बच्चा है यह बच्चा खोया हुआ नहीं है इसे जान बुचकर यहां कोई छोड़ गया है हम बहस नहीं करना चाहते हैं मैड़म आप सिर्फ यह बच्चा हमें लोटा दीजी नहीं यह नामुम्किन है यह बच्चा मैं वापस नहीं दूँगे देखिए मैड़म हम आपकी इज़त करते हैं इसने पुलिस और कानून का सहारा नहीं लिया हम नहीं चाहते हैं यह आप जैसी महिला की बदनामी हो और किट डैपिंग का चार्ज लगे वकीन साहब आप तीन वकील है मैं तीन सो वकील खड़े कर दूँगा आप किसी भी अदालत में जाईए जो भी चार्ज लगाना है लगाईए मगर हम ये बच्चा किसी कीमत पर भी वापस नहीं करेंगे नहीं मैडम इस बच्चे पर हक पर सिर्फ मेरे क्लाइट का है कौन है आपका क्लाइट इस बच्चे की मा तो वह घ्यू नहीं आती यहाँ लाइए उसे हमारे सामने मैं भी तो देखू उस पत्थर दिल माखो जो इसे हमारे दर्वाजे पर छोड़ गई और आज इतने महिनों बाद उसकी ममता अचानक जाब उखी बुलाईए उसे तो तुम हो वो ममता की दुश्मन माखो मेरे बीटा टालूड़ इसका जावब भी से महिन को लोटव अब तुमी किया हुआ चुछ नहीं माख अधिस नहीं रोटा दो नहीं मैं जानना चाहती हूँ कि यह लड़की कौन है और इसके साथ क्या तालूक है तुम्हें कुछ नहीं मा इस बच्चे को लोटा दो खबरदार जो तुने इसे हाथ लगाया इसका मतलब जरूर इस लड़की के साथ तेरा तालूक है अगर तुने सब कुछ सच सच नहीं बताया तो किद्नैपिंग का चार्ज मैं अपने सर ले लूँगी बे इजदती उठांगे और जेल चली जाओंगी अगर त तुने मैं अगर तुम्हें एकड़ववा तक्लीफ oh गया ये सब जानकर बहुत दुक होगा तुम्हें बहुत तकलीक होगी पने दो तकलीफ सब मनजूर है मुझे बताओ सच क्या है तो अपने दिल पर पथर रखिखलो मा अदसेजा जो रोनर, मुल्दिम जगदीश चंद जैसे अमीर जादों, भिगड़े हुए नोजवानों के लिए, किसी भी वरीब, खुबसूरत और जवान लड़की की इज़त, महज एक खिलोना है, और रेप, यानि बलातकार करना, इनका शौक है इस तरिक की शाम को मुल्दिम जगदीश चंद ने मेरी क्लाइट तारः को स्टेट्मेंट अफ perks कंप्लीट करने को कहा जब तारः स्टेट्मेंट लेकर इनके कमरे में पहुची, तो मुल्दिम जगदीश चंद ने कमरा अंदर से बंद कर दिया और जोर जबरदस्ती मुल्जिम जग्दीश चन ने मेरी क्लेंट तारा की इस्जत लूट ली यूर अनर मिस्टर शर्मा मरजी और जबरदस्ती के बीच का फर्ग बता सके तो बहतर होगा मरजी दिल का एक्रार नामा होता है अच्छा और जबरदस्ती इस जैसे वैशी चानवर की नापाक हकीकत फिर छोड़ी इस बात को अपने अभी क्या कहा कि रेप 30 एप्रिल को हुआ यहां 30 एप्रिल को और पुलीस में कंप्लेंट दर्स करने की तारिक तीन मई हां मतलब आपके कहने के मुताबिक रेप 30 एप्रिल को हुआ और कंप्लेंट तीन मई को दी गई यानिके तीन दिन बाद सच तो यह यह यूर ऑनर की रेप हुआ ही नहीं पालन और यहितार एक बच्चलन बादारो लड़की है कैंति पता चला है शेक्सिस का सिक्का है और यह अपना यह सिक्का हर राप जिसम के बज़ार में चलाती है जूट है यूर अर्जका ओर्षा क्लार कि यह जूट और के होती है आदमी की नहीं अजमी को इज़्जत से जीने का कोई हक नहीं मेरे इज़्जदार क्लाइन के इज़्जत पर आपने कीचर उचला है एक बाजारू और बचलन लड़की के कहने पर बिना सबूत अप मेरे क्लाइन को रेप केस में फसाने के कोशिश कर रहे है मिलार अनेक सबूत है और मेरा पहला गवा है नौ रंगी पान वाला जी हाँ हुजूर, ये तारा हर रोज रातमा हमरे दुकान पर पान खाने आती है और वही कर अपना सिकार तलास करती है किुš्कि हुजूर, हमरे दुकान पर बहुत अमीर लोग आते हैं और ये कंवक्त पान की लाली एके होटो पर ऐसी रचती है आईसी रचती है कि कोई न कोई ग्राक ठांसी जाता है मेरा दूसरा गवाः हुजूर मैं सुबा मंदिर में फूल बेचता हूँ और साम कुछ जुहू में गजरे तारा बंठन कर रोज नए ग्रहाक के साथ आती है मुझसे गजना लेती है और गवाः को सुगा कर उसी कलाई पर बांद देती है और उसके बाद क्या बताऊ हुजूर सरमाती है अरे शरमाओ नहीं भाई अदालत को सब कुछ बताओ हुजूर वही पर गवाः के चुम्मी ले लेती है तीसरा गवाः मैं आटो चलाता हूं सरकार सेक्ड़ो बार ये तारा मेरे आटो पर सवार होकर शिगार के लिए निकलती है अगर किसी रात इसे शिगार नहीं मला तो सरकार तो ये मुझे शिगार बना कर मेरे दिन बर की कमाई ले जाती है चाउथा गवाः हुदूर अड़ाब सरकार वैसे मैं आया ताथा हिरो बनने के लिए लेकिन ये हाइट की वज़ों से मार खा गया और दलाल बनना पड़ा हुदूर मैं दलाल जरूर हूँ लेकिन कमाई हलाल की खाता हूँ सरकार ये तारा जिस्म फरोशी के सिल्वार स्क्रीन की जीती जखती टश्मीर है हुदूर पिछले दो साल से मैं इस लड़की के लिए रोज नए नए कस्टमर लाता हूँ इससे इसकी भी जेब गरम और मेरी भी जेब गरम पाच्वा गवा सरकार मैं चादर बदल होटल का वेटर हूँ मेरे चादर बदलते ही तारा के गरहक बदल जाते हैं सरकार सरकार मैं गुलफाम होटल का चोकीदार हूँ तारा के कस्टमर सभी अमीर होते हैं सरकार और उनकी जेब हमेशा नोटों से भरी हुई रहती है जब उन्हें ये हमारे होटल में लेकर आती है तो अपनी भी जेब गरम हो जाती है सरकार Your Honor, इतने सारे सबूतों के बाद अब सारी सच्चाई आपके सामने है और अब फैसला आपके हाथ में है That's all Your Honor सारे गवाहों के बेयानात और हालात पर गोर करने के बाद ये अदालत इस नतीजे पर पहुँची है कि मुल्जिम जग्जीश चंद पर जो इल्जाम लगाया गया है वो सरा सर गलत है लहाज़ा ये अदालत उसे बाइज़त बरी करने का हुक्म देती है मुझे वकील साहब से मिलना है आपका अपनेंट है उनसे? तब तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है वकील साहब दस दिन तक बहुत बेजी है क्या आप बता सकती है उनसे राई लेने की फीस क्या है? एक घंटे के पांच हजार रुपे है तो मैं पचास हजार रुपे दूगा, वो भी सिर्फ पांच मिनिट के लिए मुझे अभी और इसी वक्त उनसे मिलना है 50,000? येस येस सर एक साहब पांच मिनिट की मिटिंग के लिए 50,000 रुपे उफर कर रहे है तेल इम टूएट मैंने आपका केस टड़ी कर लिया है आपका काम हो जाएगा ये तेंक ये सर सेंड इम इन कॉंग्राचिलेशन सर, कॉंग्राचिलेशन मुझे सर राजकुमार कहते है आज अदालत में आपकी जिर्य और बैस देखकर मैं ता आपका फैन हो गया हूँ सर आपने कितने खुबसूरत दाउं पेंच से उस रेपिस को बचा है कमाल कर दिया सर आपने, कमाल थैंक्यू पर आपकी प्राब्लेम क्या है क्या आपने भी किसी का रेप किया है नो सर, अभी तक रेप नहीं हुआ तेक रेप लड़की है सर, जिसका मैं दीवाना हूँ अगर वो खुशी-खुशी प्यार करने को राजी नहीं हुई तो फिर रेप तो होगा है न सर तो मुझसे क्या चाहते हैं आप आपकी राय चाहता हूँ अगर उसने मुझे खुशी से अपना सब कुछ नहीं दिया तो मैं उसका रेप कर दूँगा अच्छा रेप करते वक्त मुझे कौन सी घलती नहीं करनी चाहिए और क्या सबूत में छोड़ना चाहिए यह आप मुझे समझाईए सर आपके केस लड़ने में और मुझे बचाने में आपको आसानी हो जाए अरे वाँ मिस्टर राजकुमार है आप जैसा समझदार क्लाइंट तो हमें पहली बार मिला है जो क्राइम करने से पहले हमारी राय लेने आया है वरना लोग तो क्राइम करने के बाद वक्तिल के पास आते हैं थोड़, I like it थाईगी सर, हाँ और ये लिजे आपकी फीज, 50,000 मिस्टर राजकुमार हमारी जिन्दगी में जवानी से लेकर आज तक इश्क का सिलसिला चल रहा है लेकिन हमारा एक ही उसूल है इश्कर दरिया में डाल वेरी गुद सर, हिदायत नमबर वन माशुका को अपने हैंड राइटिंग में खत मत लिखना सारी बातें आमने सामने या फोन पर करना होटेल में ठेरो तो मिस्टर और मिसेस के नाम पर कमरा बुक करने की गलती कभी नहीं करना बेतर यहीं होगा कि तुमारा कमरा अलग और माशुका का कमरा अलग रात को एक कमरा खाली और दूसरे में रैन बसे रा होटेल का भील हमेशा क्या शादा करना क्रेडिट कार्ट से नहीं और तुम जिस लड़की से प्यार कर रहे हो मुवबत कर रहे हो इसके किसी दोस्त या दुश्मन का नाम और पता अपनी डायरी में नोट करना ताकि जूर्म में फस गए तो शक की सुई हमेशा उनकी तरफ घ गम अडि नक्रे वाली शुरू-शुरू में वो बिजली की तरह कडकती है और बिचु की तरह ंडंक मारता है तुमने उसका टंग तोड़ दिया उसके घमन को चूर कर दिया समझो फते और टाइप नमबर टू से और टाइप नमबर टू तिटली की तरह नाजूख पपिये की तरह प्यासी और जाड़े की धूप की तरह गुनगुनी और दिलकश होती है वो अपने खुबसूरत सपनों की दिल फरेद दुनिया में रहती है इस इंतजार में के एक दिन मेरे सपनों का राजकुमार आएगा और मुझे बाहों में उठा कर ले जाएगा और तुम तो राजकुमार होई हां पर खुरदार ऐसी लड़कियों को फूलों की तरह सूंगो वासुरी की तरह होटों पर रख कर बचाओ बस फते और टाइप नमद्री सर बहुत प्रैक्टिकल होती है हाथ लगाते ही कहती है पहले शादी बाद में सब कुछ पहली तो त तेर किस बात की जाओ और फते करो एनी प्राब्लेम कम टु मी थैंक यू सर सर किसी क्लाइट ने आपके लिए फूल बेजे है किसने बेजे ये फूल किसने बेजे मुझे ये फूल और ये काल है कि अ परफशा को कि दूतल थे हैा वे खाल आपके यो तेहां कर वाद्र फैंप कादिमी काई ये ज़्सने ज़्र भी क्या है जाजी भर के देख तो लेने दीजिए यह क्या बद तमीजी है यू स्टुपिड मैं स्टुपिड वाह आपके तम तम आते हुए चहरे का यह हुस्न आखों से फूटती हुई नाराजगी की चिंगारिया दिल का शोंटों पर मचलता हुआ यह गुस्सा वाह ए मस्टर अभी तुमने हमारा गुस्सा देखा नहीं है इस तो घृचार के खड़े हो उपसे जबन दरा दी जी हाँ तो क्या कर लेंगी आप ? क्या कर लोंगी ? आप स्माश ओ कार समझे ? अजी कार स्माश करने से तो बहतर होगा कि आप और हम आपस में टक्कर मार लें क्या मतलब है तुमारा ? मतलब नहीं हमारे पास सिर्फ आप अकेली कहा है तो जनम जनम से आपके साथ हूँ यू आई यू मैड येस आइम मैड अबाउट यू देखें मैं आखरी बार आपसे कह रहे हैं अपनी बखवास बंद कि जो गारी हाटाई है वह फिर वही बात हम तो आपकी राहों में दिल बिचाए खड़े हैं जरा सोच कि जब धड़कते हुए दिल की गाड़ी फस चुकी है तो फिर अटे की कैसे आप हद से ज्यादा बत्तमीज आदमी है मैं पुलिस को बला पुलिस पुलिस आके क्या करेगी आखर जो कुछ भी करना है वो हम दोनों को ही तो करना है जैसे जगडा प्यार तक्रार वगेरा व तुम इस तनहाई में मुझे ज्यादा घुसा आ गया तो मैं तुम्हे रेप भी कर सकता हूँ रेप ? लेप ? ठोड़ा मुझे यू डॉटी मैं नो I'm not a dirty man, I'm a gentleman a perfect gentleman मैं मकील सहाब ठीक कहा था आपने ये लड़की तो वाकई बात बात में डंक मारती है लेकिन मैं भी फत्य हासल करके ही रहूँगा कर दो कर दो करूंगा तो सामने करूंगा तो सामने करूंगा कि दोनों बॉर्डल का बिल मैं दे दूना नहीं दो मैं जामने की इंस्टेंट कॉफी की तरह आपका इंस्टेंट आशिक आशिक इस ना यह फोट इस माइफ एक इस खूबसूरत है आपके पसंद की दाद लेता हूं यू इसमें ताजूब की क्या बात यह दुकान है इसमें सामान है और कोई भी अपनी पसंद की चीज को हाथ लगा कर देख सकता है यू देर नॉट नॉट मैं हेल्पिए सर जी हाँ जी हाँ जी हाँ मुझे लेटेस्ट पैशन की कुछ नयाब और शांदार ब्रस चाहिए अपनी गुल्फेंट के लिए नाइस वांज यू आँड गलास जरा लोकट होना चाहिए आकी सेक्सी लगे इन मेंस की तरह और कमर पतली होनी चाहिए इने की तरह नोंसेंस आप अपनी गल्फेंट का मेजरमेंट पैथाएंगी अवकॉस बिल्कुल इनकी तरह है 34, 24, 34 चाहिए तो आप इनका मेजरमेंट लेकर देख सकती है एनी अब्जेक्शन्स आप इनहीं मेरी गल्फेंट समझ लीजिए आज नहीं तो कल आप ही सारी दुनिया को कहीए आएम या बॉइफ्रेंड आप जरा अपना फुट वहीं जमीन पर मारियेगा पिसली बार आपने अपना फुट मेरे फुट पर मार दिया था अब तक दर्थ कर रहा है अब आप अपने आपको समझते क्या है मैं आपको सीधा कर दूंगी यू अनरस्टाइंड हाँ i understand but you don't understand you know i love you którą पिंक्राइद करा चींद करो तो का Oke तोड़िया उसने मेरा क्या हुआ एक दिल पकड़ लिया मैंने उसे एक लड़की के साथ है चिने लगा मेरी कजन है आज का ञ hesit है अर्वाद में उसी से अश्क फर्माते है वां टो ट्रि फो अरे नेलू अब तेरी सुना ना अरे मेरी न पूझ एक बत्तमीज मेरे पीछे लगा हुआ है यह मिस्चर यह क्या बत्तमीजी है बंद करो जाने दी यार तू आगे बता ना पहली बार मुझे एक सुनसान जगह पर मिला और सड़क पर उसने गाड़ी से रास्ता ब्लॉक कर दिया वान टू थ्री फोर है जब मैंने उसे गाड़ी हटाने को कहा तो बड़ा रोमांटिक हो गया बंद करो ये बैंट बाजा चोड़ना यार तू आगे बता ना फिर मैंने उसे डांटा तो बाल पकड़कर बत्तमीजी पर उतर आया कहने लगा मुझे गुस्ता मत दिलाओ वनना मैं तुम्हारा रेप भी कर सकता हूं आगे बता ना मैं तो डर गई फिर कहने लगा मैं जेंटलमेन हूं और चला गया फिर गाड़े भी हटा दे वागी वो जेंटलमेन होगा चलो यार यहां से यह बहुत बोर कर रहे हैं अच्छा फिर कभी मिला हो मिला हरे वो तो मेरे पेचे ही पड़ा हुआ है एक डिपार्टमेंट स्टोर में मेरे हाद से एक परफ्यूम की बॉटल गिरकर तूट गए उसने भी वैसे ही परफ्यूम की बॉटल उठाए और मैंडम में दोनों बॉटस का बिल पे कर दूँगा हाई से शॉट अप एट चोड़े नहीं यार नीलू उसके बाद फिर वो मिला मिला एक बुटेक में ट्रेस करीते हुए बोला मेरे गल्फिन का मेशरमेंट है 34 24 34 यू? यस नीलू जी जहां आप वहां मैं क्या यही है वो? हाँ अच्छा है यार शॉट आप दिगरती क्योँ है कभी-कभी ना समझी में अच्छा माल हास से निकल जाता है तो जा तू ही शादी कर ले उससे कर लेती लेकिन वह तुछ पर मरता है ना ठीक कहा आपने मैं इन पे दिल से मरता हूँ, जान से मरता हूँ, सोते मरता हूँ, जाकते मरता हूँ, उठते मरता हूँ, बैटते मरता हूँ, क्या करूँ? अल्ला ने सूरत यसी बनाई है अरिश्ते भी देखें, तो बेहिमान हो जाए Shut up! झाल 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 बाग में तुझसा गुलाब नहीं तेरा कहीं जवाब नहीं ये जवाब नहीं ये जवाब नहीं झाल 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 जाने महोंनी नफसरा इश्क की बेखुधी तू नशा प्यार कर अल्ला है अल्ला क्या सूरत है तेरी जैसी मैंने सोची थी वो मूरत है तेरी दिल को मेरे हाई जरूरत है तेरी अल्ला है अल्ला क्या सूरत है तेरी जाने तमना निकाहे मिला यू शर्मा के ना पले के जुका हाई जाने तमना निकाहे मिला यू शर्मा के ना पले के जुका जान है मेरी कयामत है तुझ में बला की नजाब कते है चांदनी रागनी नौशनी क्या कहूँ दूर मैं दिल रुबाद अब भला क्यो रहूँ अल्ला है अल्ला क्या सूरत है तेरी जैसी मैंने सोची थी वो मूरत है तेरी दिल को मेरे हाई जरूरत है तेरी अल्ला है अल्ला क्या सूरत है तेरी अल्ला क्या सूरत है तेरी याहू अल्ला है अल्ला है तेरी याहू जयान, जिकना, जजानी इसा र implemented जयान, जिकना, जजानी साथरिवड़ एल कRI GON nhө प्होल कRI कRI प्हे म कRI करे, प्रड़े! आज में इसे लॉट कर नहीं जाने तूंगा आज की रात इसे मेरे साथ कुछारनी होगी मैं जानता हूं तुम पूछो कि इतनी देर क्यों कर दी पैदल चलकर आ रहा हूं रास्ते में पूल तूट गया ट्राफिक जैम हो गया बड़ी मुश्किल से हां तक पहुचा हूं अभी तो हम मिले भी नहीं और तुम अभी से वापस जाने के बारे में सोचने लगी जब पूल ही तूट गया है तो वापस जाने का सवाल यह नहीं उड़ता देखो ना शाम हो रही है और लगता है रात भी हमें यहीं कई गुजारनी होगी और नो क्यों जरती है मुझसे तुमसे नहीं अपने पापा से वो मेरी गर्दन ही काट देंगे इश्क में तो गर्दने कटी ही रहती हैं मगर आपकी गर्दन बचाने का रास्ता हमने ढूंद लिया है क्या मतलब देखने लिए आज रात तक तो फूल बन नहीं सकता और अगर हम जाना भी चाहें तो नहीं जा सकते और अगर नहीं जा सकते तो आज रात तक तो हमें यहीं रुखना पड़ेगा मगर राज मगर वगर कुछ नहीं पूल टूटा है लेकिन टेलेफोन सलामत है अपने पापा को टेलेफोन करो और कह दो जाद घर नहीं पहुंच पाओगी वाट हां लो फोन करो और कह दो कि तुम अपनी सहलियों के साथ वाइड लाइफ देखने भरत पूर फोरस्ट आही पड़ता है लीजे ओन कीजिए अलो पापा मैं नीलू बोल रही हूं नीलू अरी शाम हो रही है तु अभी दागर नहीं पहुंची कहा से बोल रही है जी भरत पूर फोरस्ट से भरत पूर फोरस्ट वा क्या करने गई है पापा वो मैं अपनी सेलियों के साथ वायल लाइफ तेखने आई थी वायल लाइफ देखने आही है पापा वो रास्ते का फोल टूट गया है पूल टूट गया है हां पापा और इससी के वैसिसे हम यह आटख गए हैं आने कसा कोई रास्ता नहीं है कि आ कि आल् seems यहां पापा नीन तो मुझे भी नहीं आएगी ठीक है ठीक है सबेरे रास्ता खुलते सीधे घर पहुच जाओ अंडर्साइंड यह पाप लेकिन राज अब हम रात कहां गुजारेंगे मेरे साथ किसी होटल में होटल में क्यों डरती हो में नहीं डरती जूट भोले घर में डरती तुम्हारा कमरा अलग मा शुक्या कमरा आलग राथ को एक कमरा खली और दूसरे में रहन बसे किस सोच में पड़ गया राज हाँ कुछ नहीं दो कमरे हाँ तुम यहीं थेरो दो नहीं तो एक तो कमरा दे दो अना मेरे सारे सपने चूर हो जाएंगे मैंने कहा ना सर नो रूम राज क्या एक भी कमरा खाली नहीं है अरे भई ट्रेन में हावाई जाज में बड़े बड़े होटलों में जगा ना होते हो भी वी वी आई पी इसके लिए जगा रखी जाती है अगर हो सके तो हमें भी वी वी आई पी कमरा ही दे दो वी वी आई पी रूम मिल सकता है लेकिन उसका चार्जिज 20,000 रुपए पर ना होटेल का बेल हमेशा कैश आदा करना क्रेडिट कार्ट से नहीं क्या हुआ राज कुछ नहीं मैं तुमें कैश पेमेंट करूँ लो प्रॉब्लम यह लिजे थैंक्यू वाव फिंटास्टिक तो ले कर दे मैं नहीं तो कर दे क्यों डरती है क्या कर दे ओ नो तू बन कर दे अरे जा तू डरती है मैं नहीं डरती वर्टी प्यार होगा नहीं ऐसे डरे डरे के चापी भेख दे भेख दे भेख दे चापी भेख दे डर्वासा बंद करेके यार जीना नहीं हमको मर मर के चापी भेख दे भेख दे भेख दे डर्वासा बंद करेके यार जीना नहीं हमको मर मर के खुलके मोहबत का इजहार एक तर अपना समाने की रस्मों से डर हाँ खुलके मोहबत का इजहार एक तर अपना समाने की रस्मों से डर परवाह कोई ना कोई फिकर दुनिया से हो जाए हम बेहबर हम तोहारे सनम हम तोहारे सनम आहीं भर भर के जावी फेक दे फेक दे फेक दे फेक दे जावी फेक दे दर्वाजा बंद करके यार जीना नहीं हमको मर मर के दिल में छुपे इश्क भीजवाला है कोई नहीं देखने वाला है दो जिस्म एक जान हो जाएंगे सपनों की बाहों में खो जाएंगे आके सोजाओ आके सोजाओ पहलो में दिल बर के आके सोजाओ पहलो में दिल बर के जावी फेक दे फेक दे फेक दे जावी फेक दे दर्वाजा बंद करके यार जीना नहीं हमको मर मर के जाब ये ठेक दे ठेक दे कि मिलू तुम्हारा प्यार पाने के बाद मुझ में ऐसा जोश भर गया है कि दिल करता है तुमसे फॉरन शादी कर लूँ घर बसा लूँ और दुनिया की तमाम दॉलत लाकर तुम्हारे कदमों में डाल दूँ ओ राज मेरे लिए तो तुम्हारा प्यार ही दुनिया की सबसे बड़ी दॉलत है लेकिन नीलू प्यार की दॉलत के साथ साथ संसार की दॉलत पाना भी बहुत जरूरी है और इसी दॉलत को हासिल करने के लिए एक बिजनस के सिलसले में मैं अमेरिका जा रहा हूँ चला जा और तुम एक दिर महीने की बात कर रहे हो ओ नीलू थोड़ी सी जुदाई थोड़ी सी तलप महबत को और पुखता बना देती है लेकिन इस तुट डिफिकल्ट राज अरे देखना आठ दस बार यादों के आते आते दस बीज बार आहें भरते भरते ये एक दिर महीना चुट की बजाते निकल जाएगा तुम्हारी फ्लाइट का मेराज आज रात दो बज़े जुद कर दोड़ाज़ाय के तुम्हारा जोज बता रहा है कि तुम फते हासिल करके आ रहे हो सर आपकी हिदायते और मश्वरे के मुताबिक मैंने पहली फते हासिल कर ली है यह वंडरफुल सर हमारा सारा मामला महबत से ही पढ़ गया रेप करने की जरूरत ही नहीं पड़ी लेकिन सर लेकिन क्या सर एक और हसीना है विदेश में अगर वह भी आपके इस फॉमिले से पढ थाल क्यों थाल को याल का तक्यों क्यों क्यों थाल को विदेश में दुमिले से प्ढ़ को झाल थे देल तक्यों से घ्किज़ सिदू है प्यांबकी अचेश कराएं सेगल कर दको अॉअ हो मैं पसलो सेबी करेश झासी झर्ष जोन कर दो फिक है में थेसे जैंती स्मराइजनी बेहां नह्म इः दिर देसा है आतीमा ये फ्लास और गिफ किसके लिए आया है ने भीजने वाले का नाम है ने जिसके लिए भेजा है तेरे बॉइफरेंड ने भीजोगा खोल के तो देख क्या है कम अन गैल्स देख देख क्या है लेट्स गो वाव दुनिया की सबसे खुबसूरत लड़की के नाम वाव फो यू अब तलक इश्क में आखों से ही बातें की है ये अदातन को सिखा दोगे तो चैन आएगा वाव फो यू आख दुनिया में लगी हो तो बुझाना मुम्किन तुम लगी दिल की बुझा दोगे तो चैन आएगा वाव फो यू ओ माई इश्कने करवटें बदली हैं बदन में मेरे आग नसनस में लगा दोगे तो चैन आएगा वाव फो यू तुपिर उस्तम निकली कभी बताया ही नहीं कहा कहा तेरी मुलाकात होती रही यार मैं तुछ जानती तक नहीं की एक कौन है चूट मत बोल का टूटयमी कि मैं दुनिया की सबसे खुबसुरत लड़की से बाद कर सकता हूं दुनिया की सबसे खुबसुरत लड़की के लिए फोन है तुम्हारे लिए मेरे लिए येस हाई मिस आपका दिवाना बोल रहा हूँ अच्छा अपना नाम तो बताईए आपको देखने के बाद मैं तो अपना नाम ही भूल गया फोटोस कैसे लगे आपको लिए बहुत अच्छे लेकिन आपने बिल नहीं भेज़ा अरे हुजूर बिल नहीं दिल भेजा है अच्छा ? जी हां टिना जी ओटो आपको मेरा नाम भी भी मालू है और अड्रेस भी जी हां टिना जी आप तो मेरे दिल की गैराईठायों में समाय हुई है क्या आपको मेरे शेर पढ़कर एहसास नहीं हुआ अच्छा तो आप शायर भी है जी हाँ बस मुलाकात की देर है आपको मेरी सारी खुबिया मालूम हो जाएंगी तो कब होती है मुलाकात जिस तरह आंजाने में आपने तस्वीरे कीछ ली उसे तरह आंजाने में किसे दिन भाई खुबसूरत फूल भेजे हैं हसीन तस्वीरे भेजी है गजल भी भेजी है कमाल काशिक है तीना इसे हाथ से जाने मत देना हाई क्या जरना है या सावन का महीना है या पत्त्रों के माथे पर पतीना है हाई तीना हाई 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 यह कॏ तीना है हाई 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 क्या सीठ है ぞितनी ऐह कि नमकीन न completing सारी कॉलेज में शोर मचा हुआ है कल किसी ने तुम्हें फूल भेजे फूल फूल अरे फूल ही नहीं चोरी चोरी खीचोई बहुत सी फोटो भी भेजी है यह लगे दिना उसके बाद उसका फोन भी आया कहता है क्या मैं दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की के साथ बात एक और फोटोग्राफ ले सकता हूँ ओ नूँ स्माइल प्लीज क्या यही है वो अरे यह तो बंदर की तरह कबसे गाड़न में फूदक रहे आपको मेरे फोटो अच्छे लगे जी यहां बहुत अच्छे थे और मेरे फूल वो भी अच्छे थे और मैरे तीना जी और मैसर trick अजर्ड़ हाँ आइ क्या चलती है क्या चलती है अब हाथ पकड़ना है फिर प्यार करना है फिर ये करना है फिर वह बना है कभी नहीं एक्सक्यूज में आपने सिर्फ फूल और फोटो की बात बताई वो गजल नहीं सुनाई इन्हें कौन सी गजल फोटो पे जो रख दोगे तो चैन आएगा और दो चार मेरे हाथ की खाओगे तो चैन आएगा अबे जा ओटों पे तो मैं रख दूँगा तू दूर हो जा में नजरों से जा तू इनके फूल जैसे ओटों पे तेरे गंदे होट रखेगा तेरे बाप कमाल है एक्स्क्यूज मी यह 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 वह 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 व व वझाँ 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 हाँ शाओ एकार जबेचर उपना माँ तुज़े तहलूगा को मैं तुझे की तो पाफ्लीकराशी ने आड़ा थैंक यू दुनिया की सबसे खुबसुरत लड़की अरे ज़रा सुनिये प्रीज बिना सुने ही वो सब कुल समझ गए है अगर आपको कल उससे मिलना है तो थैंक यू यू वेलकम हाई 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 आपने अधर कुछ लड़किया देखी नू नॉट इवन वन ओ ए मिस्टर आप इंडियां से हैं या अन्यू आल है तो हम इंडियां लेकिन न्यूजिलेंड में रहते हैं तुम्हें किस लड़की की तलाश है दुनिया के सबसे हसीन लड़की की जिसने मेरा दिल छीन लिया है तो उसके बारे में हमें भी कुछ बताओ जाने कौन थी हसीना जिसमें मेरे दिल को थीना कोई जादू कर थी वो उसको तकता रह गए हो जाने कौन थी हसीना जाने कौन का दिल मेरा अंजाना जाने कौन का दीवाना ले गया दी मेरा अंजाना कोई जादूगर था वो उसको तक दे लेगे खो जाने कौन का दीवाना जाने कौन की हजीना सुर्मई जैसे शाम थी तालों में वो चांद थी भागों में बहार थी लड़की वो गुमनाम थी सुर्मई जैसे शाम थी तालों में वो चांद थी भागों में बहार थी लड़की वो गुमनाम थी पन के दिल पे परसी प्यार जैसे सावन का महीना जाने कौन थी हजीना कोई जादो गर्थी वो उसको तकता रह गय हो चांद कौन थी हजीना जाने कौन थी भागों करते हम जाने बहां कि दो प्यूंग को महीं जाने कौन थी लड़की वो चांद कोई भागों कि बहार बहाँ हो थी हम सर बागों कि प्रङ़् में प्रियों अग्रों कि एम भागों थोड़ा सा पागल था वो, आवारा बादल था वो, आँखों में से जालू में प्यारा सा का जल था वो थोड़ा सा पागल था वो, आवारा बादल था वो, आँखों में से जालू में प्यारा सा का जल था वो ऐसे दिल में बस के वो, जो गुठी में नगीना, जाने कौन का दिवाना, जाने कौन की हसीना कोई जादू कर था वो, उसको पक्ते लेके खो, जाने कौन का दिवाना, जाने कौन की हसीना जिकजिया जिकजिया जिकजि कली थे वो आनार की, सूरत थे वो प्यार की, कुदरत से पाकी जाथे, रब का वो देदार थे कली थे वो आनार की, सूरत थे वो प्यार की, कुदरत से पाकी जाथे, रब का वो देदार थे तुझको लाखो है सरा, साजन तेरा है शुकराना, जाने कौन की हजीना, हो जाने कौन का दीवाना, कोई जादो कर थी वो, उसको तकता रह गय हो, जाने कौन का दीवाना, जानी कोल की हर्जीना कने सरना कि दएफिसे हैं थ armed प्रभाज के अच्तार अजर! मज़ बेसे हैं ज Gulी तुमी के विए प्रफास ? कर दो कर दो कर दो कर दो आज मैं तुम्हें बंजी जंपिंग दिखाती हूं बंजी जंपिंग वो क्या था है लोक अपने पैरों में अरस्ता बानकर बहुत उचाई से नीचे कूचते हैं वेख दिलिंग वरी एक्साइटिंग कम आं लेट्स गो के लेट्स गो को हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है दीना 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 तुम बहुत ही ऐसान फरामोश हो क्यों मैंने ऐसा क्या किया है अरे मैंने तुम्हें उस घुंडे से बचाया तुम्हें इस तरह के थैंक्स चाहिए तो ठेक है मैं तुम्हें तुम्हारी पैसन के थैंक्स देती हूँ ओ रेली हाँ चलो नभीन पर लेट जाओ ओके लेट जाता हूँ चलो आखे बंद करो ओके क्या करें टीना गुदगदी चला चलो ला अरे याने याने पर के और थैंक्स चाहिए नो थैंक्स बस आज का कोटा पूरा हो गया अच्छा कम ओन ओ राज तुम कहां हो राज तुम्हारी बहुत याद आ रही है तुम कब आओगे मीलू राज मैं आ गया ओ राज तुम राज सानी लेकिन क्या मुझे एक जरूरिक काम याद आ गया तो मैं अब भी गई और अब भी आई वाट वाट सानी डालिंग आ गई आप हाँ मगर बैड यूज अब क्या हुआ सानी अब भी गई अब भी आई मैं अब भी गया और कभी ने आया सानी अच्छा सानी डालिंग तुम मेरा प्लावर गार्डन में वेट करना ठीक है मेरा क्यान हम आ पर्डन मेरособ मेरा प्लाव करना भी आप य॥ चली सानी वाट अब पर्म घर भी आप आप वाट किसव गच्छा में जूबगे कर फिमै में पिए्टर यपी SC क्या करो कुछ न कुछ में बूल जाती हो क्या करो कुछ न कुछ में बूल जाती हो मेरे दिल पर बतलाओ ऐसा भी जरूर क्या काम है क्या को क्या है ङए अभी किया अभी किया अभी किया अभी कहला आई पर भी के में अभी कहया हो कर दो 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 कि नाम मेरे एक मेंसेज कोई लाया था कह रहा था खर से कोई फोन ने आया था नाम मेरे एक मैसेज कोई नाया था कह रहा था खर से कोई पोने आया था अध़ बाद ना बतलाओ उसका नम बगनाम बतलाओ लिज बतलाओаш कसे कि अध़कि यृषज कोई बस्तान लो प्राद बतलाद यह फ्यिवा ूभ था password यह झाल्ष व्यृड तर् humour這麼 इन एंक कि अभी आधए रिध ow snatch हुझ मी faites रिखने कर सो छेधर रहे बतलाओ भी नाया थान बेट बेट आव मी अदो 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 दीदी बैटीना बोल रहे हूँ हाई चिनी कैसे है तो ओ दीदी मैं लव दीदी ओ ग्रेट मैं लव दीदी मैडम आपके चेन किर गई है चेन? ठीके मैं देखके आती हूँ अदो सनी मैं लव! मैं लव अदो Sonny! Come on, move! Come on, move on! Move on! Sonny! Sonny! Hey friend! Excuse that bastard! Come on, Son답게! Come on! Come on, Boston! वो सेधितो बाज अष快 रहागाए बाजाए आव्ट पाज़। अबाज ठाज़ हो तक देदाई पाज़ थेंगा जे वाज़। जदित्ए एप डर्ama करे वो करे वा दिन्स आज़। कर पो कर दो कर नार कर लुट कर दो कर दो तो कर दो है झालो एकर तूबनी ञेजली तो कर दो कर दो यहां! किढ़ी एत प्रच प्रच नप्रच प्रत्व प्रत्र प्रत्र सुझांडर धज़ाख कि प्रत्र टी एंडरक से प्रत्र प्रत्र है थाल जब भॉट्ण से रखाय थिर्ट व. कर दो कर दो कर दो एंप। बढाओ सोर्टास क कर दो कर दो आडाओ सोर्टास तर्टास ह seeks to ले में हैं सहीर ठागा कि अभ़ और आफ दुछ एव़ जना दुछ अजिए से घजर बदsheet! लेड़े, लेड़े लेड़े, लेड़े! Sunny, help! Yo! Sunny! Here are you, bastard! Let us go! Sunny! Leave our man! Give me! Sunny! कि कि लिग टेब टुब गट की ओुट कि अधि हैं तेे ejぬ गड़ हुआ इख वर हुआ और थार हुआ दें प्री लार बड़र एव उड़ एड़र a जड़र ड़लत एड़र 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 लगर रार वह वह भी आप बनला में एार्फ एार्फ कर दूख्ए एार्फ प्वाभ आ एार्फ आप लेको बास्ट रिखना हैं वा आप थ पुख रखना हैं वा है कि अभल अब एको पाद राप जढे को अए जा पाना है कि उप पर पूश्ट जिए या उप जा जा याप मिल लो इध वक है है खखण खखड़ खवब कर लिए झाह एछ़ एखड़ रह पाह लिए अजय जग एए जय हाँ फट खब ख़च़ खब ख़ख़ एघ्ट तरिए्ट एवग्ट देख लोगा, तुम मुझे जाता नहीं, छोड़ू का नहीं, छोड़ू का नहीं, देख लोगा ओ, सानिलो कम आन, लेट्स को सानि, मैं बहुत थक गई हूँ, अब और कितनी दूर चलना होगा बस, यहां से थोड़ी दूर एक रेस्टारेंट है, शायद हमें रात महीं गजारनी होगी रात? क्या, दिर्ती हो? नहीं तो चलो होट होटों पीजो रख दोगे तो चैना आएगा कल बाहों में चकर लोगे तो चैना आएगा में आएगा अब तलक इश्क में आँखों से हिबाते की है अब तलक इश्क में आँखों से हिबाते की है ये अदाखन को सिखा दो के तो चैना आएगा उट होटों पे जरक दो के तो चैना आएगा अब तो चैना आएगा अब तो चैना आएगा अब दुनिया में लगे हो तो बुझा ना में किन तुम लगे दिल के बुझा दो के तो चैना आएगा होट होटों पे जरक दो के तो चैना आएगा तो चैना आएगा इश्क ने करवटे बदली है बदन में मेरे इश्क ने करवटे बदली है बदन में मेरे अग नस नस में लगा दोगे तो चैना आएगा कोट होटों पे जो रख दोगे तो चैना आएगा हुआ हुआ है कि आए कि अ कि नो तीना नो तुम्हारे यांसु मुझे सारे रास्ते चैन नहीं लेने देंगे सो स्माइल कम आन बहुत मुश्किल है सनी यह खड़ी अरे चल दिनों की तो बात है मेरे जाने के बाद तुम दिल लगा कर पढ़ना एक्जाम के बाद इंदुस्तान आ जाओ तुम्हारे वाँ आते ही हम पौरन शादी कर लेंगे और अपने शांदार घर में हम चारो रहेंगे चारो हां हम दो हमारे दो चारो हमारे जल रहेंगे तक लड़ी कर दूम्हार लैं हुआ हम चारne अबस्त लेज़ा अश आुम्हार अँ़ा अँ़ा अबस्त सर्क औरो सबस्व़ज सबस्व़ज सबस्व सर्क यु cuts सबस्वशक सबस्वश निस निलू अरमा, रिपोर्ट के मुताबिक आप बच्चे की मा बनने वाली हैं. oh my god Christina, you're pregnant oh my god Salam, oh Salam, Salam oh Salam, Salam Salam, oh Salam, oh Salam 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 Salam, oh Salam, oh Salam मेरी किया है तुम पे भरोसा मेरी किया है तुम पे भरोसा करना ना तुम पे वपाई सनम हर जाए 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 कट अ लाग福 आ नॉलेहर हुआ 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 आ पर meditation aster न in अ, हुआहर हुआ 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 पर अ के काषप आ, हुआए नुलेह, काषप सक्वें चाहरू कर juice हुआ हॽआ है जब याद आया, मांगी तो आये, रब याद आया, जिहरा तुम्हारा जब याद आया मांगी तो आये रब याद आया मेरे नजर भड़ आए सनम हर जाए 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 सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें निलू, अगर तुम्हारे पापा को पता चल गया कि तुम मा बनने वाली हो, तुम गजब हो जाएगा मेरी सलाह मानो, तुम एवोर्शन करा लो हलो, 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 हलो निलू, हुआ यू माई लाव, राज, मैं ठीक हो, तुम कैसे हो, और कहा हो राज, लंडन में राज, जाजब हो गया, क्यों, क्या हुआ, तुम ठीक हो, मैं ठीक हो, लेकर मैं प्रेगने लाज Sapirya को कि नवह बनने वाली हो राज प्रेगनेन्ट, बनाथि और गोल्ड, या हो गया, दोछ से बिमलीन को कुछ सपरों को मैं मा बनने वाली हो राज कुछ सुनाई नहीं दे रहा है क्या हो गया है इस पून को तो नीलू तुम मा बनने वाली हो गुड बेरी गुड इसी दिन का तो इंतजार था मुझे राज मेरी बात सुन नहीं पाया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ मैं लाइन भी कट गई मेरी तो कुछ समझ में नहीं आता मैं क्या करूँ देखो तुम फिक्र मत करो जैसा मैं कहती है तुम बैसा ही करो तुम एवोर्शन करा लो हाई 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 वेलकम है यह उपरेशन कितने बजे है ठीक बारवजे एव में एक अमाउन प्रेशन कितने बजे है ठीक बारवजे एव में अग्टर शाप मैं इस बच्चे का होने वाला बाप हूँ जिसे आप अब वाशन करके दुनिया में आने से पहले ही खत्म कर रहे थे इसमें डॉक्टर साब का क्या कसूर है राज मैं अपनी मर्जी से ऐसा कर रही थी एक माह होके तुम ऐसा कर रही थी निलू क्या करती राज समाज और दुनिया के डर ने मुझे मजबूर कर दिया उसे फोन पर मैं तुम्हें चिला चिला कर बोल रही थी कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाले हूँ मगर तुम्हें कुछ सुनाई नहीं दिया वाशन के अलावा मेरे पस चारा ही क्या था राज अब तुम्हें आ गया होना निलू मैं सारे समाज और दुनिया के सामने कहूँगा कि यह मेरा बच्चा है तुम मुझसे वादा करो कि कभी भी अबोशन के बारे में नहीं सोचोगी हां राज लव यू हलो टीना डालिंग मैं सनी बोल रहा हूं अमेरिका से सनी मैं डालिंग आम मिसिंग यू आम मिसिंग यू तू लेकिन क्या बात है तुम रो क्यो रही हो सनी मैं मा बनने वाली हूँ ओ टीना डालिंग यू तुमने मुझे बाप बना दिया सनी मुझे बहुत डर लग रहा है सनी मैं बोशन करवादा चाती हूँ अरे मेरे होते होगे कैसा डर और बोशन का नाम भी मत लेना अगर तुमने मेरे प्यार की निशानी को मिटाने की कोशिश की तो मैं अपनी जान दे दूंगा तुम बादा करो कि अ बोशन नहीं कराओगी तुम्हें तुम्हें तुम्हारे सनी की कसम अच्छा सनी, अच्छा मैं ऐसा नहीं करूंगी, लेकिन मैं हिंदूस्तान जा रही हूँ ओके टीना डालिंग, मैं तुम्हें बहुत जल इंडिया में मिलता हूँ I love you, bye I love you too, Sunny, bye Sunny तुमने मुझे बताया है टीना, अब मैं सारी दुनिया को बता दूंगा के तुम बिन ब्याही मा बनने वाली हो What? No, Never इतनी जल्दी क्या है? Shut up! I don't like this, this is very bad राज, क्या हुआ? ये बात में बर्दास्त नहीं कर सकता, चाहे कुछ भी हो जाए? क्या हो जाए? आखिर बात क्या है? ये गधा बेवकूफ कमीना, कुछ समझता ही नहीं, सुनता ही नहीं अरे बार बार एक ही रट लगा रखिए कि दुनिया में जल्दी आना है, जल्दी आना है अरे तुम बस्ती हो पर बात का एक प्लबर वक्त होता है पहले जरा हम अपना घर बना ले घर सजा ले, शादी कर ले तब ठीक नौ महीने बाद वो इस दुनिया में है तुम कितने अच्छे हो राज अच्छा और मैं? मैं तो बहुत बड़ा राक्षस हूँ टेवल हूँ फिर न कहना के नहीं बताया कि I'm a mad man मैं जानती हूँ तुम क्या हो तुम तो मेरी जान हो जान? राज हाज मेरी छोटी मैं नीजिलेंड से आ रही है शी इन लव वेरी नाइस बॉय लेकिन वो भी प्रेग्नेंट है ठीक है मेरी जान मैं जो हमारी लिए घर बनवा रहा हूँ उसमें उनके लिए भी एक बेडरूम बनवा देंगे उसकी शादी कब हुई? नहीं अभी उनके शादी नहीं हुई वो लड़का कौन है? वो एक शायर भी है और बिजनसमेन भी शायर और बिजनसमेन? ये दोनों तो अलग अलग चीज़े है कमाल का कॉमिनेशन है नाम क्या है उसका? सानी नाम अच्छा है तो एरपोर्ट आओगे न बोलो वो तुमसे मिला भी चाती है अगर मैं एरपोर्ट आया और उसने मुझे तुम्हारे साथ देख लिया तो वो गश्खाकर गिर जाएगी गिर जाएगी? और सुनो तुम्हे एरपोर्ट भी आना है येस नीलो जी रफ्या ध्यान दे एर न्यूजिलांड को ये सूचित करते हुए खेद है कि उनकी फ्लाइट अब तीन घंटे देर से आएगी अब फ्लाइट दो बजे आएगी धन्यवाद नीलो पापा फ्लाइट तो तीन घंटे लेट है दो बजे आएगी मुझे वापस कोट जाना है नीलो तुम एक काम करो टीना को लेकर घर आजाओ शाम को मिलते हैं मैं चलता हूँ ओके पापा बाई यूर इटेंशिन प्लेज एर इंडियास अरे जल्दी आता तो तुम्हारे पापा से मुलाकात हो जाता है और वो शायद तुम्हें पसंद भी कर लेते इसमें कोई शक यह देखो हमारी होने वाली साली के लिए फूल लाया हूँ फूल पसंद है ना उसे फूल नहीं चॉकलेट पसंद है उसे नीलू साली तो आधी घरवाली होती है और तुम्हारी बेहन जैसा कि तुमने बताया बहुत खुपसूरत है कभी कभार एकात पॉपी लेने की इजाज़त है शाट आ यूँ क्योंके बाबा फ्लाइट कितने बज़े आ रहे है दो बज़े अरे दिले हो गई ओ माइग गॉड क्यों क्या हुआ हुआ बहुत जरूरी काम है मैं मेरी प्यारी प्यारी साली से कल मिलता हूँ मेरी तरफ से फूल उसे देदे अरे ऐसा भी क्या जरूरी काम है रुको भी अगर जरूरी काम नहोता तो रुकने जाता तुमने हुकम किया था नहीं होगा तो देखो मैं आ गया अब अगर फ्लाइट डिले हो गई तो इसनो मैं क्या करूं चलो आब मैं चलता हूं एक काम करना मेरी तरफ से उसके एक चुमी ले लिना अब तो आप आप एड जाए अग में अगाए तुम यहां केसे आगे इंग्रेशन में पॉमिशन लेकर तुमसे मिलने के लिए तरप रहा था प्लाइज तीन गंटे लेट थी सच्छ तरप रहे थे हां एक बार फिर गले मिलो अरे यह क्या कर रहे हो यह इंडिया है अरे मैं तो भूली गया था तुम्हें देखने के बाद मुझे दूसरा कोई दिखाई नहीं देता है यलो चोकलेट तुम्हारे लिए हाँ अब मैं चलता हूं कल फिर मिलूंगा ओके बाई लव यू लव यू चू बाई तीना दीदी कैसे है तुटनी बिल्कुल ठीक दीदी और तुम देख ले तेरे सामने हूं पापा नहीं आये आये थे लेकिन प्लाइट दिले थी इसले कोट चले गए अच्छा और वो तुम्हारा राजकुमार वो भी आया था कितना स्मार्ट लग रहा था रैल चैकेट में लेकिन प्ल आज क्या कह रहा था तीना मेरी होने वाले साली है यानि कि आदिगर वाले इसले मैं उसके तरफ से तेरी विप्पी लें ही कर दो लेलो तो टेरा से नि वो क्या कहता है मेरे लिए अरे दीदी तुम उसे देखोगी इन सब्सक्रा अब शैना तो खुद से जायुनृ अकंस उनके उसूल और उनका गुस्सा कई हमारे प्यार के आड़े ना आ जाए दी टीना, हमने प्यार किया है, कोई पाप तो नहीं किया, तो फिर डर्ना कैसा, सनीप तुम से शादी करने को तयार है, और राज मुझ से, अगर सारी दुनिया भी हमारे सामने खड़ी हो जाए ना, तो भी हमारा प्यार सब का मुकावलाग कर लेगा, टीना, पापा, ओ टीना, माई डियर डर्लिंग, हाव आ यू, पापा, निलू, टीना थोड़ी मोटी होकर आई है, चॉकलिस बहुत खाती हो ना, पापा, आज शनवार को हमारे दोस्तों की पार्टी होती है, लेकिन मैंन पार्टी में नहीं आउंगा, वाँ नाइस आप यू, पापा, तु अपना कोर्स कुरा करके आई है, यह बैरी गर्ड, I'm very proud of you both, let's celebrate, come on, जल्दी है जाया, वाट, shut up, I don't like this, हाँ, क्या हुआ सनी, देखो, तुम बीच में मत बलो, मैं उस उलु के पठे से बात कर रहा हूं, जो तुमारे पेट में है, मैंने उससे कहा, भई जल्दी दुनिया में आजा, मैं बाप बनना चाहता हूं, तु कहता है, no, I'm not in the mood to come in this world so soon, उलु का पठा, हसुमत, look, मैं तु मैं आखरी बार कह रहा हूं, come soon in this world, या, बरना, come on sunny, जब time पूरा हो जाएगा, तो वो दुनिया में आजाएगा ना, अरे वा, अभी तो वो दुनिया में आया भी नहीं, और तु मेरे खिलाफ हो गई, ओ sunny darling, I love you and I love him as well, वो ठीक 9 महीने पूरे करने के बाद ही आएगा, दीना, ये अल्ला मिया ने 9 महीने का इंतजार क्यों बनाया, कुछ, जल्दी नहीं हो सकता क्या, जब अल्ला मिया से मुलाकात होगी ना, तो पूछ लेना, फिल्हाल तो मेरी दीरी तुम से मुलाकात करना जाती है, नहीं, मिल्कुल नहीं, ये गलती नहीं करना, बरना, बरना, बरना क्या, देख टीना, जब से तुम हिंदुस्तान आई हो, सूरज की किरनों में इश्की गर्मी आ गई है, हवाओं में तुम्हारे जुल्फों की खुश्बू समा गई है, फुलों पे महबत की ता मेरा स्टाल देखेगी, तो वो अपने राजकुमार को भूल जाएगी, और फारण मुझसे मेरा हाथ मांग लेगी, शादी कर लेगी, फिर तुम्हारा क्या होगा मैं पूर्टी ना, कमोन सनी, मेरी दीदी का राजकुमार तुमसे कहीं जादा अच्छा है, और हाँ, खबर प्रणाइब अच्छा है, यह वार्मा तुमसे कशा है, और हाँ, वार्मा तुमसे कहा है, वाग देश में आपका फॉमिला सौथी सदी कामयाब थात वा, उसी खुशी में ये नजराना आपके लिए, ओ, ठैंक्यू, राजकुमार, तुम तु कमाल कर रहे हो, एक के बाद आखिर आप जैसा अनुबवी गुरू मेरा अदर्श हो तो निशाना कैसे चुक सकता है सर किसी दिन आप मेरी तारीफ जरूर करेंगे कि मेरा एक एक तीर बिलकुल ठिकाने पर जाकर लगा है तुम भी मेरी तरह पक्के तिरंदाज हो गए हो इसलिए कामिया भी तुमारे कदम चुम रही है इस खुशी में आज की शाम तुम हमारे साथ गुजारोगे जहां जलवे ही जलवे होंगे कम आन हर लड़की पने चोली मैं जो सीदू चोली तो चल जाए शाहर में गोली तक्रीन चोली बेर्जी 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 नाप लेले मेरा आख बंद करके मरजी मरजी तेरी मरजी ना पुलूगा तेरा मैं तो आग खोल के ना पुते ना हो तोदे पर ना तेरी मरजी मर्जी, मर्जी, तेरी मर्जी पिछले बरस तक कच्छ कली थी फूल बनी इस सार जैत जवानी मेरे वैसी चोली सीरे में सार ऐसी सी दू चोली जिसमें देदोले तिल पालों का सची बात हमेशा बोलु पात करू ना परसे जर्दे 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 मर्दे तेरे मर्दे तेरे मर्ण καत बालों कि बाहुँ फूल kto परसे पक्तुशád बालों क wealth जोली बरना मुश्किल पड़ जाएगे तंग नतीना जोली बरना मुश्किल पड़ जाएगे मैं जो लूंगी फंगड़ाई तो जोली फट जाएगे ऐसी फिटिंग मैं तूंगा असाय देकत ही रह जाएगे प्यार से देनाब मुझे बस यह हमेरी अर्जी मर्जी दर्जी जाने दर्जी मर्जी मर्जी तेरी मर्जी जर्दां जर्बां जर्दां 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 कि यह तो बहुत है है तो दुवर्ण सबस्क्राइब नियुक्राइब था रुकावट के लिए खेदाए क्योंकि सूटकेस में मासूम सचेधर नहीं किसे समझता है नहीं अची स्प्राइब मेदर्जीभाई नक्षच्छचुराई चाकजाद छोड़कें अब करला सदाई चूबन जा साहरं हिसा बनालु गाई, ओके, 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 होगे हाँ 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 चोली हब सकंध क्यो मैं तिस अजसी कै隨करल Learn क्यों यंग मैन देखा यह उसने का बजार मज़ा आया ना राजकुमार पेहद क्या रंग है और क्या बहार हमारी यह रंगा रंग पार्टी होती है हर शनिवार जब हम लोगों को चड़ता है इश्क और मुहबबत का बुखार क्या बात है सरकार और हर शनिवार नहीं नहीं महबुबाय यहां लुटाती है अपना प्यार राजकुमार फिर आना अगले शनिवार कर अपना ओर में कि यह पुके कौन लाया सब्सादमी तो नहीं पहचानती अंजान आजमी से बुके लेने का मतलब समझती हो इसमें भम भी हो सकते हैं मेरी वकालत के नाम और शान की वज़ा से मेरे दुश्मन मेरी जान लेनी की कोशिश कर सकते हैं समझें यह सब्सक्राइब किसी अंजान आदमी से बुके लेने की कल्ती मत करना ले जाई से आज के केस को अच्छी तरह से स्टड़ी कर लिया यह सर अरे कवा सब रडी हैं सर गड़ गुद मॉर्निंग सा गुद मॉर्निंग राजकुमार आज सुबह सुबह सब खैरियत तो है ना मेरे लिए तो सब खैरियत है सर पर आपके लिए नहीं क्या मतलब सर मैं अभी अभी एक बहुत ही अच्छे जोची से मिलकर आ रहा हूं उसने मुझे बताया कि आपको राहू की बुरी दशा लग गई है आज से अब से आप जो भी काम करेंगे वो सब उल्टा हो जाएगा कोट में आप हर केस हर जाएगे घर में बरबादी हो जाएगे आपकी सुक्षानती सब खत्म हो जाएगी सर और आप दबा हो जाएगे क्या बखवास कर रहे हो राजकुमार तुम्हारा धिमाज तो ठीक है ना मैं किसी जोतिश विद्या में विश्वास नहीं रखता राजकुमार आज मैं एक ऐसा रेप के चुटकी बजाते ही जीतने वाला हूं कि जिसे देखकर लोग दंग रहे जाएगे और तुम्हारे ज क्या तुम्हार तुम्हार तुम्हारा तनवme तुम्हार थे जाएग। कर दो कर दो मुबारक हो वकिल साब आप नाना बनने वाले हैं आपकी दोनों लड़किया पीना शादी के माँ बनने वाली है क्या बात है मिस्टर वर्मा मेरे अदालत से यह दरख्वास्थ है कि मेरा यह केस कल तक के लिए मुल्तवी किया जाए और राइट मिस्टर वर्मा थेंक यू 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 रहानर थेंक यू कि दे लो टीना कि अ कि अ कि अ हलो पापा अलो पापा अलो बैटे क्यों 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 नहीं जवाब दो मुझे तुम दोनों की खामुशी खुछ जवाब है इस बात का कि जो खबर मुझे मिली है वो सही है सच है अब बोलो जी पापा सुन लिया खन्ना इन दोनों ने मेरे चेरे पर कालिक बोती है वर्मा खंदाम की इज़त के चिठणे उडा दिये हैं कि दोस्ते काम करें अभी इसी वक्त इन दोनों को क्लिनिक लेजा और इनका अबोर्शन करवा दे इबोर्शन नहीं पापा हम अबोर्शन नहीं कराएंगे का सूनने जो मुझे सिखाया मैंने वैसा ही किया है तेरी जूती यहां है तना पापा और मुझे मेरे सानी पर ये इद्बार और यकिन की सरहदे शादी के बाद चुरू होती है शादी के पहले नहीं यह प्यार नहीं गुना है गुना इसे हमारा समाज और हमारी तैजिप कभी मन्जूर नहीं करती है कुछ भी हो जाए पापा लेकिन मैंने राज से वादा किया है मैं आबोर्शन नहीं कराऊंगी और मैंने भी सानी किया है बाइबोर्शन कराना ही होगा नहीं कभी नहीं अगर आप हमें मजबूर करेंगे अपना हथ जताएंगे तो हम भी अपना हथ मांगने अदालत में जाएंगे बख्वाज बन करो करना इनकी पाप की संताने मेरे घर में आख ने खोलेगी इन्हें बेहोशी का इंजक्शन देकर इनके पेट में पल रहे पाप को खतम कर दो अगर पापा की जिद और हमारी मर्जी के खिलाफ आपने धोके से हमारा बॉशन करने की कोशिश की तो मैं मेडिकल असोसीशन में आपके खिलाफ शिकायत करके आपका जॉक्टिकल आइसस रहत करवादूंगी कितना ही नहीं मैं आपको कतल के जुर्म में अदालत में पापा को मिलवाओं अगर वो शादी के राजी हो जाते हैं तो तो सब ठीक हो जाएगा बेटे सच्चाई कितनी दुखतायक होती है वर्मा जब तेरी बेटियों के नाजाएज बच्चे तुझे पुकारेंगे नाना नाना यू पास्टर्ड कान है तू भाही तरफ देख सब पता चल जाएगा पास्टर्ड के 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 वर्मा के खास दोस्त डॉक्टर खन्ना को यस सर गुडियमी डॉक्टर खन्ना मैं एड्वकेट के के वर्मा की सेकेटरी बोल रही हूं जी जूली अहां ज़रा गले में खराबी है जी जी कल वर्मा सहब ने अपने घर एक सर्प्राइस पार्टी रखी है जी हाँ आपको भी इंवाइट किया है इक साथ बजे सर वर्मा सहब ने कहा है कि इस सीक्रेट पार्टी के बारे में आप किसी को बताएगा नहीं जी सर, थांक्यू सर आप सब दोस्त, भावियों के साथ यहाँ, यह क्या सर्प्राइज है? यह तुम क्या कह रहो वर्मा, तुमारे सेक्रेटरी ने हमें फोन करके इस सर्प्राइज पार्टी के लिए इन्वाइट किया है सेक्रेटरी ने? यह मजाग मेरी समझ में नहीं आया वैसे आज फर्स एपरिल भी नहीं है आज तो 6 जून 1995 है मतलब 6 6 95 और आज इस पार्टी में एक नहीं कई सर्प्राइज है यह तुम क्या कह रहे हो राजकुमार? मैं ठीक कह रहा हूं मिस्टर के के वर्मा वर्मा साब, आपकी दोनों बेटिया दिखाए नहीं दे रहे हैं सर्प्राइजस का सिलसना उनके बगार कैसा शुरू हो सकता है जरा उने भी तो बुलाईए वो नहीं आ सकती उनकी तबियत ठीक नहीं है आज सी नीलू नीलू राज तू यह है राज तुम अपने पापा और इन सब के सामने इक्रार करो कि तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो हाँ राज नीलू क्या मैंने कभी तुमारे साथ प्यार में जोर्द बर्दस्तिक की नहीं नीलू क्या कभी मैंने तुमारे साथ पलातकार करने की कोशिश की नहीं कभी नहीं तो इसका मतलब नीलू हमारे भी जो भी हुआ, तुम्हारी खुशी से हुआ हाँ राज और ये भी सचा ना नीलू, कि तुम मेरे बच्चे की मा बनने वाली हो लेकिन राज, तुम ऐसे सवाल सब के सामने क्यों पूछ रहे हो एक मूत और जवाब देने के लिए क्योंकि नीलू, तुम ही मेरे इंतकाम का पहला बयान हो बोलो नीलू, बोलो, तुम मेरे बच्चे की मा बनने वाली हो या नहीं हाँ राज तो तुने मेरी बेटी की जिन्दगी बरबाद करती यू बास्टर वर्मा, रुक जाओ वर्मा वर्मा, चीज वर्मा साहब, यह तो पहला सप्राइज था, अब ज़रा दूसरे सप्राइज का भी तो इंतजार कीजिए टीना सनी तोट राज ही सनी है टीना, तुम मुझे कितना प्यार करती हो बहुत प्यार करती हूं सनी और अब तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो बोलो टीना, बोलो हाँ सनी यह है दूसरा सप्राइज, लेडिज और जंटलमन तुने मेरी दोनों बेटियों की जिन्दगी बरबाद करती दोनों को पचाया, मैं तुझे जान से माल डालूंगा सनी, तुम भी मेरे दीदी के राज हो यह हमारा गुनेगार है तुम इतने नीच और कमीने हो तुमने मेरे साथ साथ, मेरे मासूं बेहन के जिन्दगी के साथ पर किल्वार किया और अब सब के सामने हमें जली कर रहे हो मैं पूछ दियो, मैंने क्या भी गाना था तुम्हारा उस मासूं में क्या भी गाना था तुम्हारा मुझे इसी सवाल का इंतजार था नीलू, कि मैंने ऐसा क्यों किया इसलिए कि मैं भी एक दिन तुम्हारी तरह मासूं था मगर इस जहरी ले इंसान ने मेरी मासूम रगों में नफरत का जहर भर दिया और मैं पागल हो गया वैशी हो गया दिवाना हो गया और आज मैं तुम्हें ही नहीं तारी दुनिया को बताऊंगा कि इस दरंदे ने मुझे अपनी ही नजरों में कितना गिरा दिया है याद कर वर्मा आज से बीस साल पहले की तारीश याद कर 66 76 क्या बात है दीदी आज राखी के दिन आपके आँखों में आसू कुछ नहीं भीया दीदी आप इने तो कहा था कि बहन भाई की कलाई पर राखी इसलिए बानती है कि बहन के दुख में भाई उसकी रक्षा करें हां राज अब क्यों रो रहे हो दीदी मुझे बताओ ना अब भी बहुत चुटा है ना भाईया जब बड़ा होगा तो बताओंगी नहीं दीदी मुझे आभी बताओं भीयाज क्या हुआ सर्ला सर्ला क्या हुआ बेटे मां आखिर हुआ क्या है बोलना मुझे बहुत बढ़ी ग्याती हो गई मां लेकिन हुआ क्या है कि उसने मुझे बहुत बढ़ा दोक्त दिया इसने तुझे दोका दिया इसाफ-साफ क्यों नहीं बोलती है केके वर्मने अपने तो तुम मा बनने वाली हो है भाउट कुशी की बात है तो तो आप मुझे से शादी करेंगे ना शादी तुम शादी की चीज थोड़ी हो तुम तो आश्च का सामान हो लो प्यों नहीं नहीं देखे मैं आपके बच्चे की माँ बनने वाले हूं आपने मुझसे शादी करने का वादा किया है अगर वादा नहीं करता तो तुम मेरे बिस्तर तक कैसे आती है हाँ हमारे मिस्तर तुम्हारा इंताबर रहा हमें रिखान सब्सक्राइब 45 आपको मुझसे शार यह घंगी होगी इतने मोटे मोटे आसो मेरी जान एक काम करो यह पाच हजार रुपया लो और अपनी प्यार के निशानी का अबॉर्शन करवा लो तुम फिर इस दुनिया में मुझ दिखाने लायक बन जाओगी आपको मुझसे शादिक कर नहीं होगे वर्णा में अत्मार क्या कर लूँगे कि इसका गिरेबान पकड़ती है केके वर्मा का क्या लड़किया मेरा बिस पर गरम करने आती है गिरेबान पकड़ने नहीं कल केके वर्मा काराजा मेरी बेटी की जिंदगी बर्मात करके तु चैन से नहीं बैठ सकता एई चिलाओ मत हमारे इस घर के शीशे बहुत नाजूख है उची आवाज से यह चकना चूर हो जाएंगे तो बदार में दूसरे मिल जाएंगे लेकिन मेरी बेटी की जिन्दगी पर तुमने जो दाग लगा है उसे कौन मिटाएगा इतनी सी बात के लिए चिला रही हो है जा कर सडक पर बैटे किसी भीकारी से इसकी शादी करवा दे तेरी बेटी को एक पती भी मिल जाएगा और उसके सारे दाग भी धूल जाएंगे जा मैंने कहा ना उच्छी आवाज नहीं मेरा नाम एडवो के टेके वर्मा है मेरे लिए किसी पर इल्जाम लगवा कर उसे गुनेगार साबित करना या किसी गुनेगार को साब परी करवा लेना बाय हाथ का खेल है और मुझे भी कमजोर मत समझ वर्मा मैं भी एक माह हूं बहत CPU वो होती है जो शादी के बाद सुहागरात मनाती है और शादी से पहले इश्टर पर सोने वाली श्या होती है विश्या विश्या से शादी नहीं की जाती सादा करते हैं सादा पर्मा ए बुणियां होश में आ पहले तू होश में आ और याद रख अब मैं तेरी असलियत दुनिया वालों के सामने खोलूंगी तुझे घसीट कर आदालत ले जाओंगी जाये मेरे बेटी की कितनी भी बदनामी हो तुझे और किसी की बेटी की जिन्दकी बर्बाद नहीं करने दूंगी कमीने और उससे जून 76 के बाद मैं एक रात भी चैन से सोने ही पाया आखों से खून क्या सुरोया नीन भी आई तो खाफनाग दस तक ने सोने नहीं दिया मैं लगातार खून की बारिश में दर्बतर होता रहा खून के छीटे मेरे चेहरे पर अंगारों की तरह देखते रहे इस वर्मा ने मेरे बच्पन को जिस से सीचा है उस जहर से सीचा गया पेड़ चंधन का पेड़ तो नहीं हो सकता ना इसने मेरे पच्पन को बनपने ही नहीं दिया प्यार नाम के खुब्सूरत चश्पे के चलम लेने से पहले ही इसने उसका गला घोट दिया लेकिन जिस तरह से तुमने इनसे बदला लिया है ये तो बहुत ही घिरोना तरीका है अगर तुम्हारी मा और बेहन के साथ यह हुआ होता तो क्या तुम उनकी मौत और घ्रत का बदला नहीं लेते हैं ऐसे ही खामोश बैठे रहते हैं एक नपुंचक की तुला लेकिन तुम्हारा गुनेकार केके वर्मा था तुम उसे गुली मार सकते थे अगर मैं इसे गुली मार देता तो ये चैन की मौत मर जाता लेकिन इसे दर्सा दर्सा कर मारना ही मेरा अंतकाम है लेकिन एनकी लड़िया तो मासून थी… तुमने इनके साथ ऐसा क्य Bak kryp इसके था उसका? उसके साथ इसकर इन में ंएसा क्यों किय। यही तुम्हारे सुवाल का जवाब है और यही मेरा तकाम है अब मैंने समाज के ठेकेदार को इसी समाज के सामने जल्लत की जिनने पर मजबूर कर दिया है यही मेरा इन्तकाम है कि तु अप्छी ओलादों से लजरे ना मिला सके यही मेरा इन्तकाम है और तुझे ख़तम करना हि मेरा मक्सट है पर देवी पजो मुझे अप्रेपापी हादों से तुने जो राज की बहन के साथ किया है उसे दुनिया के गाए और मंदूर नहीं करेगी तुने राज को इंतकाप की आदि में जोग दिया करला तुने तुने राज के माजों पड़्पड को हेवान दरिंदा बना दिया तेरे गुनाओं का पत्ना राज ने मुझे से और टीना दिलिया है तुक भाब है या राग्ष्ण नहीं नहीं तो चाज को कदम करने से बाप की जड़ नहीं उकरेगी आपकी असली जड़ तू है तू है तू है तू है तू है तूने ते शर्म और दिल्लत का हगदार हमें बनाया है आज आज तेरी बेटी होने के नाते वही हग मैं आदा करें हूँ तो यह खिनोने और गंधी कहानी है तेरे इंतकाम की तुझ में और केके वर्मा में फर्क ही क्या है तुम दोनों ही ने और ते प्यार को बेइज़द किया है क्या समझ रखा है तुम लोगों ने और अवरत की इज़द को जरा सोच औरत कितनी महान होती है जिस नीलू को तुने बर्बात किया उसी ने तेरी जिन्दगी बचाने के लिए अपनी चान दे दी इसके आखों की तरफ दे कितने आसू भर दिये तुने इसके आखों में फिर भी इसने कभी कोई शिकायत नहीं की लेकिन मा मैं नफरत का समंदर पार करके हूँ उसका जहर मेरे खून के कत्रे कत्रे में समा गया है तो क्या तो अपने बेटे को भी अपनी जैसा हैवान बनाना चाहता है तकि वो बढ़ा होकर खुद की और अपनी मा की बरबादी का इंतकाम ले निलू की मौत का बदला ले तुछ से मैं पूछती हूँ कब तक चलता रहेगा ये इंतकाम का सिलसिला कब होगा इस कान्त देख अपने बेटे की तरफ देख इसका प्यार तेरे नफरत के जहरीले समुंदर को अम्रित का सागर बना देगा इसके आखों का गंगा जल तुझे पवित्र कर देगा अर्टों की इज़्जत करना सीख राज मैंने तुझे जनम तो नहीं दिया राज लेकिन ये शुदा बनकर कृष्ण की तरह पाला है तुझे क्या मेरी ममता का और तेरी मा की दूद का रंग बदल गया है नहीं मा नहीं मैं कहते हूं अपना ले इस बेगुना को बदल दे इस खिनवने कहानी को अब इस प्यार के कहाने में क्योंकि प्यार ही जीवन है और प्यार ही परमात्मा मा मुझे माफ कर दो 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 मुझे माफ कर दो जाने कान की हसीना, जाने कान का दीवाना झालजी जाने कान का दीवाना